Namaskar dosto, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूं आप सब बहुत ही बढ़िया से होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको anal fissure यानी गुदा द्वार में दरार की जानकारी दूंगा और इसके काजेज, सिम्टम और सबसे लास्ट में इसकी top two best homeopathic medicine भी बताऊंगा। दोस्तों, आप सबसे यह गुजारिश है कि वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन भी दबाइएगा। मैं इसी तरह से homeopathic medicine related, disease related आप लोगों के लिए वीडियो लाता रहता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं anal fissure क्या होता है। गुदा या गुदा नलिका में जब किसी प्रकार का दरार हो जाता है या कट लग जाता है तो इस कंडीशन को anal fissure कहा जाता है। दोस्तों, अब चलते हैं इसके काजेज की तरफ। कौन-कौन से कारण होते हैं anal fissure के यानी Fissure के। Fissure अक्सर तब होता है जब आप मल त्याग करने के दौरान कठोर और बड़े आकार के मल निकालते हैं, जिसके कारण आपको Fissure की समस्या होती है। जिनको लंबे समय तक कब्ज की समस्या रहती है उनको भी Fissure होने के चांस होते हैं। लगातार डायरिया के कारण anal fissure हो सकता है। लंबे समय तक कब्ज की समस्या के कारण Fissure हो सकता है। दोस्तों, ये थे इसके कारण। अब चलते हैं इसके साइन एंड सिम्टम मतलब लक्षण की तरफ। कौन-कौन से लक्षण होते हैं anal fissure के या Fissure के। स्टूल पास करने के दौरान दर्द होना, जो कभी-कभी गंभीर दर्द होता है। स्टूल पास करने के बाद दर्द होना जो कई घंटों तक बना रहता है। स्टूल पास करने के बाद स्टूल पर गहरा लाल रंग दिखाई देना, गुदा में जलन होना, गुदा के आसपास गांठ और स्किन का फटना, स्टूल के साथ खून आना, फटी हुई स्किन पर गांठ होना। दोस्तों, ये थे इसके साइन एंड सिम्टम मतलब लक्षण। अब चलते हैं इसकी top two best homeopathic medicine की तरफ। कौन-कौन सी homeopathic medicine बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है anal fissure को ठीक करने के लिए, Fissure को ठीक करने के लिए। तो दोस्तों, सबसे पहली और सबसे इफेक्टिव मेडिसिन है एफ पी टैबलेट, जो एस बी एल कंपनी की आती है। एफ पी टैबलेट की पिक्चर आपको साइड में दिखी रही है। दोस्तों, यह Fissure के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों, यह पाइल्स के लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं एफ पी टैबलेट में कौन-कौन सी homeopathic medicine मिली हुई है और करती क्या है, और उसके बाद इसको लेने का तरीका भी बताऊंगा। दोस्तों, इसमें सबसे पहली मेडिसिन रटनिया मिली हुई है। दोस्तों, गुदा द्वार के फटने और उसमें आग लगने की जैसी जलन में उपयोगी है। टट्टी जाने के घंटों बाद तक रोगी दर्द के कारण तड़पता रहता है। दोस्तों, ये सब लक्षण मिले तो रटनिया बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों, नंबर दूसरी मेडिसिन हेमामेलिस मिली हुई है। दोस्तों, अगर आपको मल द्वार में बहुत दर्द हो, बवासीर हो, मल द्वार से बहुत अधिक ब्लड डिस्चार्ज निकले, दोस्तों ये सब लक्षण मिले तो हेमामेलिस बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों, नंबर तीसरी मेडिसिन एस्कुलस इसमें मिली हुई है। अगर आपको गुदा में दर्द हो, स्टूल पास करने के बाद और अधिक दर्द होता हो और पाइल्स की समस्या हो तो एस्कुलस बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों, इसमें नंबर चौथी मेडिसिन एलो सैक्रेटिना मिली हुई है। दोस्तों, गुदा में और मलाशय में जलन हो, साथ ही साथ पाइल्स की समस्या हो तो एलो सैक्रेटिना बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों, इसमें नंबर पाँचवीं और सबसे लास्ट मेडिसिन कैलकेरिया फ्लोर मिली हुई है। दोस्तों, गुदा में दरार हो, गुदा में खुजली हो, साथ ही साथ पाइल्स की भी समस्या हो तो कैलकेरिया फ्लोर बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों, ये थे पांच मेडिसिन जो एफ पी टैबलेट में मिले हुई हैं। दोस्तों, अब जान लेते हैं इसको लेने का तरीका। तो दोस्तों, S B L F P tablet दो गोली सुबह एक बार चूसना है, दो गोली दोपहर में एक बार चूसना है, दो दो गोली शाम को एक बार चूसना है। दोस्तों, नंबर दूसरी मेडिसिन है acid nitric thirty. Acid nitric thirty की पिक्चर आपको साइड में दिखी रही है। दोस्तों, Fissure के केस में एफ पी टैबलेट के साथ साथ अगर Acid Nitric थर्टी लेते हैं तो आपके रिजल्ट और भी अच्छे मिलते हैं। तो जान लेते हैं सबसे पहले Acid Nitric के बारे में। अगर आपको स्टूल पास करने और उसके बाद गुदा में तेज दर्द हो, चाहे पतली स्टूल हो तब भी स्टूल करने के बाद दर्द होता हो, स्टूल पास करने के बाद एक दो घंटे तक इस दर्द के मारे रोगी तीव्र वेदना में आगे पीछे टहलता है। हार्ड स्टूल के कारण गुदा के फट जाने के Fissure की समस्या हो गई हो तो Acid Nitric थर्टी बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। तो Acid Nitric थर्टी दो बूंद सुबह एक बार लेना है, दो बूंद दोपहर में एक बार लेना है, दो बूंद शाम को एक बार लेना है। ज़्यादा दर्द हो तो दो बूंद दिन में चार बार भी ले सकते हैं। दोस्तों, आप चाहें तो लगाने के लिए इन एफ पी आइंटमेंट है, आप चाहें तो इसको लगाने के लिए दिन में दो बार लगा सकते हैं। दोस्तों, एस एफ पी टैबलेट और Acid Nitric थर्टी में दस से पंद्रह मिनट का अंतर ज़रूर दीजिएगा। दोस्तों, सभी दवा homeopathic शॉप या ऑनलाइन आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों, ये दवा लगभग एक हफ्ते तक लें, अगर आराम लगे तो इसे कंटिन्यू करें। दोस्तों, आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन भी दबाइएगा। मैं इसी तरह से homeopathic medicine related, disease related आप लोगों के लिए वीडियो लाता रहता हूँ।